हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 24 जुलाई से 29 जुलाई की शिक्षक डायरी की। जी हाँ, जो कि शिक्षक संदर्शिकाओं के अनुसार भरी हुई है। तो ये है 24 जुलाई यानी सोमवार की शिक्षक डायरी। इसमें आपको करना है मौखिक भाषा, डिकोडिंग जो हमारे विषय हैं, पठन कार्य, शिक्षण योजना और अंग्रेजी। लर्निंग आउटकम में चित्र चार्ट, कविता, पोस्टर पर कार्य करना है। पास से शुरू होने वाले शब्दों पर कार्य करना है, सूची बनानी है उनकी। कहानी है पठन में माँ और बच्चे, जो कि बिग बुक से आपको पढ़ानी है। साथ ही शिक्षण योजना में एक से पचास तक की संख्याओं का इकाई व दहाई की समझ करानी है। अंग्रेजी में नंबर्स पे काम करना है। नेक्स्ट है मंगलवार यानी 25 जुलाई की शिक्षक डायरी। इसमें आपको मौखिक भाषा में चित्र चार्ट चौराहे पर ट्रैफिक चौराहा जो है हमें मिला हुआ है उस पर कार्य करना है। डिकोडिंग में चा वर्ड की पहचान पर कार्य करना है, शब्द बनाने हैं, सूची बनानी है उसकी। पठन कार्य में सहज से पाठ चार पर कार्य करना है, बंदर का चश्मा। साथ ही जो स्टोरी है बिग बुक वो भी हमें एक बार पढ़ानी है। शिक्षण योजना में इकाई व दहाई की समझ पर कार्य करना है पचास तक की संख्याओं के साथ। पुस्तकालय में स्वतंत्र पठन, बच्चे कोई भी किताब से पठन यहाँ पर करेंगे। नेक्स्ट है बुधवार यानी 26 जुलाई की शिक्षक डायरी। इसमें मौखिक भाषा में कविता या गतिविधि आपको करवानी है। कालांश की शुरुआत करने से पहले यहाँ पर होगी कविता या कविता की गतिविधि कोई भी। डिकोडिंग में अक्षर कार्ड से पठन कराना है, अक्षर कार्ड से जोड़ जोड़ कर बच्चों से नए शब्द बनाना और उनका पठन कराना। वहीं पठन में बिग बुक पठन, कहानी माँ और बच्चे का दोहराव करना है। शिक्षण योजना में तुलना करनी है संख्याओं की। अब तक हम इकाई और दहाई की पहचान करवा रहे थे, अभी आपको एक से पचास तक तुलना करनी है, कौन सी संख्या बड़ी है कौन सी छोटी है, इस तरीके से आपको तुलना करके समझाना है। कार्यपत्रक पचास पे कार्य करना है। अंग्रेजी में शेप्स एंड कलर्स पे जो चैप्टर है बच्चों का उस पे काम करना है। ये शिक्षक डायरी कक्षा दो की शिक्षक डायरी है। नेक्स्ट है गुरुवार सत्ताईस जुलाई की शिक्षक डायरी। इसमें आपको मौखिक भाषा में शब्द एक्शन गतिविधि है, मतलब आप कोई शब्द बोलेंगे बच्चा उस पर एक्शन करके दिखाएगा। इस तरीके से आपको कालांश की शुरुआत करनी है। डिकोडिंग में आ शब्द की सूची बनानी है, बच्चों से उसका पठन कराना है। पठन कार्य में किसलय पाठ दस पे काम करना है, चांद वाले पर, जो कि एक बहुत अच्छी कविता है। शिक्षण योजना श्याम पट की सहायता से संख्या का अभ्यास कराना है, जो हमने अब तक सिखाई है उनका अभ्यास कराना है। कार्यपत्रक 51 यानी इक्यावन पे कार्य करना है। नेक्स्ट है शुक्रवार यानी 28 जुलाई की शिक्षक डायरी। इसमें आपको मौखिक भाषा में कविता या गीत से कालांश की शुरुआत करनी है। स्थानीय कविता बच्चों की रुचि अनुसार भी हो सकती है।
नेक्स्ट, पूंछ हिलाने वाले भेड़िए, यानी कि इस पाठ पे आपको कार्य करना है। किसलय का जो पाठ है बच्चों का, पूंछ हिलाने वाला भेड़िया। इसमें मौखिक भाषा में कविता या गीत कालांश की शुरुआत करनी है कविता या गीत से, जो कि स्थानीय कविता हो सकती है। पूंछ हिलाने वाला भेड़िया किसलय का पाठ है, पूंछ हिलाने वाला भेड़िया, इस पे आपको कार्य करना है, पठन कराना है। ये पूरी डायरी संदर्शिकाओं के अनुसार भरी हुई है और जो विभाग का टाइम टेबल है उसके अनुसार ये पूरी डायरी है। नेक्स्ट है कार्यपुस्तिका से आपको पठन कराना है। आकलन कार्य शुरू हो जाएगा शुक्रवार से, तो आकलन कराना है। आकलन में मैथ में आपको इकाई व दहाई की समझ जो आपने कराई है उसका आकलन करना है, बच्चे कितना समझ पाए हैं। अंग्रेजी में मीठीज हाउस ये चैप्टर है, इस पे कार्य करना है। नेक्स्ट है शनिवार यानी 29 जुलाई की शिक्षक डायरी। तो इसमें मौखिक भाषा में स्थानीय कविता से शुरुआत, मैंने सीख लिया मैं कार्यपुस्तिका से आकलन करना है बच्चों का। साप्ताहिक आकलन और रेमेडियल कार्य कराना है, तो निपुण ऐप के माध्यम से साप्ताहिक आकलन यहाँ पर हम करेंगे। और साथ ही जो बच्चे अभी नहीं समझ पाए हैं उनके लिए रेमेडियल कार्य होगा, जो समझ चुके हैं उनके लिए अभ्यास कार्य होगा। तो ये है पूरी शिक्षक डायरी 24 जुलाई से 29 जुलाई 2023 तक की। I hope आपको समझ में आई होगी।